यूपी में कोरोना वायरस की वैक्सीन समझ के गलती से रेबीज की वैक्सीन छुपा दी।
बस जी हम तो अस्पताल में गए थे कोरोना का इंजेक्शन लगवान और हमारे तो उन्होंने कुत्ते काटने का लगा दिया।
नो डाउट यहाँ पे उस फार्मासिस्ट की गलती है, पर सवाल यहाँ पे सिर्फ एक इंडिविजुअल बंदे का नहीं है, बल्कि उसको चेक करने वाली सिस्टम जो कि अपनी देश की हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर सिस्टम होती है, उसमें एक बहुत बड़ा लूप होल सामने निकल के आया है। पर यहाँ पे अब आप देश की पॉलिटिक्स को तो जानते ही हो, उस पर्टिकुलर बंदे को टारगेट किया जाएगा, उसको सस्पेंड कर दिया जाएगा, दस दिन बाद सब भूल जाएंगे। <laughs> यार मुझे अच्छा नहीं लग रहा अपने देश की बुराई करते वक्त, लेकिन माहौल ही वैसे चल रहा है।
अरे शर्म करो।
एक तरफ कोरोना तांडव मचा रहा है, दूसरी तरफ वहां पश्चिम बंगाल में सियासी तांडव चल रहा है, मानो कोरोना है ही नहीं।
ऐसा विराट दृश्य देखने का सौभाग्य मुझे नहीं मिला।
आज का अपना वीडियो टोटली Maharashtra के करंट अफेयर्स पे होने वाला है। Maharashtra इस वक्त कोरोना के अलावा एक और सीरियस परेशानी से जूझ रहा है। जो मेडिसिन कोरोना की ट्रीटमेंट में यूज हो रहे हैं ना, टोसिलिजुमैब, Remdesivir, उनकी अचानक सीरियस शॉर्टेज क्रिएट हो रही है पूरे स्टेट में। बॉस, अगर आप Maharashtra के बाहर के स्टेट में रहते हो ना और ये सोच रहे हो कि हमारे स्टेट में तो सारे मेडिसिन अवेलेबल है, तो हमें चिंता करने की क्या ज़रूरत है,
रुको जरा, सबर करो।
ये जो सियासी रंग है ना, ये उतरने दो, इलेक्शंस के रिजल्ट्स आने दो। भगवान ना करे, बट जो कंडीशन इस वक्त Maharashtra की है ना, वो आपके स्टेट में भी हो सकती है। इसीलिए इस वीडियो को उतने ही इंपॉर्टेंस से आप भी ज़रूर देखना, क्योंकि हो सकता है ये वीडियो कहीं ना कहीं आपके फाइनेंशियल और मेंटल प्रिपरेशन में काम में आ जाए। <laughs> वीडियो को एंड तक जरूर देखिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। नोवेल कोरोना वायरस, इसको नोवेल इसलिए कहा जाता है क्योंकि दुनिया में यह सबसे पहली बार आइडेंटिफाई किया जा चुका है और दुनिया भर के साइंटिस्ट लोगों को एक साल होने के बाद भी इसका फंक्शनिंग पूरी तरीके से पता नहीं चल चुका है। इस पर आज भी दुनिया भर में वॉर स्केल पे रिसर्च चल रही है। कई सारे मेडिसिन्स इस पे एज ए ट्रीटमेंट यूज़ किए जा सकते हैं क्या, इसके ऊपर भी रिसर्च चल रहा है। कई सारे मेडिसिन यूज़ ऑलरेडी किए जा चुके हैं, जैसे कि हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन जो कि बहुत ज़्यादा चर्चा में था इलॉन मस्क की वजह से, या फिर अजिथ्रोमाइसिन, या India में भी जयपुर कॉकटेल नाम से एक मेडिसिन सामने निकल के आया था। कई सारे स्टेरॉइड्स इस पे यूज़ किए गए, कई सारे एंटीवायरस ट्राई किए गए। रिसेंटली एक एंटी हेलमिंथिक यानी कि पेट में जो कीड़े होते हैं ना, उसकी एक दवा है आइवरमेक्टिन नाम से, उस पर भी रिसर्च किया जा रहा है। एक कोशिश की जा रही है कि क्या ये मेडिसिन, इसके पास जो एंटीवायरल प्रॉपर्टीज़ है वो इसके ट्रीटमेंट में हम यूज़ कर सकते हैं क्या। <laughs> बॉस, इसके अलावा दो ऐसे मेडिसिन है जो इस वक्त बहुत ज़्यादा हाईलाइट होके आ रहे हैं और ट्रीटमेंट में भी यूज़ किए जा रहे हैं। एक तो है Remdesivir जो कि एक एंटीवायरल मेडिसिन है, और एक तो है टोसिलिजुमैब, उसके बारे में आगे अपन डिस्कस करेंगे। तो ये Remdesivir क्या बीमारी है? तो बॉस, Remdesivir कुछ सालों पहले ईबोला नाम से एक एपिडेमिक आया था। पूरी दुनिया में उसने डर क्रिएट किया था, खास करके अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में इसके इफेक्ट्स हाईलाइट होकर अपने सामने आ रहे थे। तो ऐसे में गिलेड नाम की एक कंपनी ने ये Remdesivir मॉलिक्यूल ये बना दिया और ये Remdesivir ट्रीटमेंट में लाया गया। बट कुछ टाइम के एक्सटेंसिव रिसर्च के बाद ये पता चला कि ये Remdesivir किसी काम का साबित नहीं हो रहा है इबोला की एपिडेमिक को कंट्रोल करने में। तो ऐसे में ये मेडिसिन फिर से एक बार चला गया शेल्व्स में और सालों तक वहां पे धूल खाते हुए पड़ा रहा। कोरोना का pandemic इस मेडिसिन के लिए आपदा में अवसर साबित हुआ <laughs> और कोरोना के बहाने इस मेडिसिन को शेल्फ से फिर से एक बार बाहर निकाला गया और लैब में टेस्ट करा गया कि यह कोरोना वायरस को भी न्यूट्रलाइज कर सकता है कि एटलीस्ट। पूरी दुनिया की तरह भारत में भी इस मेडिसिन का सर्रास यूज होने लगा, पेशेंट को ये मेडिसिन दिया जाने लगा। पहला जो पीक आया था ना सितंबर के महीने में, वो जैसे ही उतर रहा था दिसंबर के महीने में, जैसे ही सब सिस्टम स्टेबलाइज्ड हो रहा था, पब्लिक स्टेबल हो रहे थे, तो ऐसे में भारत सरकार का जो डिपार्टमेंट ऑफ फार्मास्यूटिकल्स है, जो कि सीधे सीधे रिपोर्ट करता है ministry of chemicals and fertilisers को, तो उन्होंने भारत में जितने भी इस मेडिसिन के मैन्युफैक्चरर्स थे सभी को बोल रखा था कि एक पिक तो आके चला गया है, आने वाले टाइम के लिए हमें प्रिपेयर रहना पड़ेगा। इस मेडिसिन के मैन्युफैक्चरिंग और स्टॉकिंग को लेके आपकी जिम्मेदारी है, आपको इस पे ध्यान देना है, इस मेडिसिन की कमी नहीं होनी चाहिए। पर दूसरी तरफ देखा जाए फार्मास्यूटिकल कंपनीज के एंगल से, तो उस वक्त India में सिर्फ और सिर्फ एक ही बात की चर्चा थी, पूरी दुनिया में बस वैक्सीन चाहिए, वैक्सीन चाहिए, वैक्सीन चाहिए। <laughs> तो पूरा फोकस वैक्सीन पे होने की वजह से जितना फोकस बीमार लोगों की लाइन ऑफ ट्रीटमेंट पे होना चाहिए था उतना हम फोकस नहीं कर पाए, या फिर हम लोगों ने नहीं किया कॉन्शियसली सबकॉन्शियसली, उसके परिणाम आज हमको भुगतने पड़ रहे। ये फार्मास्यूटिकल कंपनीज ने क्या बोला कि यार देखो, इसके पीछे इन्वेस्टमेंट बहुत ज़्यादा है, ये मेडिसिन की शेल्फ लाइफ सिर्फ सिक्स मंथ्स की है, जो कि अब एक्सटेंड करके भले ही एक साल की कर दी गई है, पर अगर ये जो वैक्सीन्स बन रही है ना, ये सही तरीके से काम कर गई और पूरा देश कोरोना मुक्त हो गया, तो हम लोग ये जो बड़ा स्टॉक क्रिएट करने वाले हैं उसको खरीदेगा कौन? उसको ग्लोबल मार्केट में भी हम कैसे बेच पाएंगे अगर पूरी दुनिया से ही pandemic चला गया तो? यहाँ पे भारत सरकार ने क्या रोल प्ले करना चाहिए था, तो इन सारी कंपनीज को कॉन्फिडेंस में लेना चाहिए था कि यार आपका नुकसान हो भी गया तो भी आप चिंता मत कीजिए, हम उसकी भरपाई करके देंगे, कुछ ज़्यादा खर्चा नहीं है। एक फार्मास्यूटिकल एंटाइटी के लिए वो बड़े ही बहुत ज़्यादा खर्चा लग रहा हो, लेकिन भारत सरकार के लिए ये कोई बड़ा खर्चा नहीं है। ओके, तो आप उतना टेंशन मत लीजिए, मेडिसिन को अच्छे से अवेलेबल करा के दीजिए। बट वैसा नहीं किया गया, समवेयर इग्नोरेंस हो गया, इस बात को हमें मानना पड़ेगा और उसी का अंजाम हो गया। आज मार्केट में अचानक से Remdesivir ना ही अवेलेबल है और ना ही आज ये मार्केट में जल्द से जल्द अवेलेबल किया जा सकता है, क्योंकि इसके पीछे दो रीजन है। एक तो है इसका रॉ मटेरियल, इस मेडिसिन को बनाने के लिए, इसे मैन्युफैक्चर करने के लिए जो रॉ मटेरियल यूज़ होता है, पंद्रह किस्म के रॉ मटेरियल्स होते हैं, उन सभी को हमें इंपोर्ट करना पड़ता है। उसमें से कई सारे इंग्रेडिएंट्स तो हमें चाइना से इंपोर्ट करने पड़ते हैं, तब जाके यह मेडिसिन India में सक्सेसफुली मैन्युफैक्चर किया जा सकता है। और मेडिसिन बनाने के बाद भी लेमन लैंग्वेज में बोले तो इस मेडिसिन को मैच्योर होने के लिए, यानी कि एक फाइनल प्रोडक्ट क्रिएट होने के लिए दो हफ्तों का टाइम लगेगा। 21 प्रोसेसेस से इस मेडिसिन को होके गुजरना पड़ता है। तो आने वाले पंद्रह दिनों तक तो एटलीस्ट इस मेडिसिन का शॉर्टेज आपको फेस करना ही करना है एट एनी कॉस्ट। तो अब इस सिनेरियो को हम बैलेंस कर सकते हैं क्या? यस, अभी भी कुछ बिगड़ा नहीं है, अपने हाथों में कई सारी चीज़ें हैं, हम उन्हें कंट्रोल कर सकते हैं और किया जाना चाहिए। देखो इस वक्त ये जो मेडिसिन है ना Remdesivir, ये किसी कमोडिटी की तरह बिहेव कर रहा है। Commodity in the sense gold, land, crude, bitcoin, यानी कि डिमांड और सप्लाई का प्रिंसिपल यहाँ पे अप्लीकेबल हो रहा है इकोनॉमिक्स की भाषा में बोले तो। बॉस, इसकी डिमांड बहुत ज़्यादा बढ़ गई है और इसका सप्लाई बहुत रेस्ट्रिक्ट हो चुका है, जिसके वजह से इसकी प्राइस भी अफेक्ट हो रही है, इसकी अवेलेबिलिटी अफेक्ट हो रही है। हमें अब यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, तो इसकी डिमांड को सबसे पहले घटाना पड़ेगा। ओके, यानी कि जहाँ पे ज़रूरत है वहाँ पे ही Remdesivir यूज़ किया जाना चाहिए और इसका सप्लाई कहीं ना कहीं बढ़ाना पड़ेगा। सबसे पहले डिमांड की बात करते हैं। बस कोरोना के पेशेंट तीन किस्म के होते हैं। एक तो वो जो माइल्डली सिम्टमेटिक है, जिनको बस सर्दी जुकाम है, जिनका ऑक्सीजन से कोई लेना देना नहीं है। दूसरी कैटेगरी ऐसी होती है पेशेंट्स की जो जिनको हाइपोक्सिया क्रिएट हुआ है, यानी कि ऑक्सीजन की कमी लंग्स में क्रिएट हो रखी है और जिनको ऑक्सीजन का mask as a supplement use किया जा रहा है। और तीसरी कैटेगरी ऐसे पेशेंट्स जिनकी चेस्ट न्यूमोनिया से भर चुकी है, जिनको सांस लेना ही नहीं आ रहा है, हाइपोक्सिया बहुत ही नेक्स्ट लेवल पे जा चुका है, ऐसे में उनको वेंटिलेटर की ज़रूरत पड़ती है। तो ऐसे तीन टाइप के पेशेंट्स होते हैं ना, इनमें से जो बेसिक पेशेंट्स है ना, जिनको ऑक्सीजन की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, एक रिसर्च के मुताबिक ऐसे माइल्डली सिम्टोमेटिक पेशेंट्स पे Remdesivir कुछ काम नहीं करता। जो पेशेंट्स वेंटिलेटर पे है वहाँ पे वायरस का तो सवाल ही नहीं होता, क्योंकि वायरस से ज़्यादा डैमेज साइटोकाइन स्टॉर्म, जो इम्यूनिटी का बवंडर अपने खून में क्रिएट हुआ है ना, वो डैमेज करते रहता है। तो वहाँ पे भी वायरल लोड कम करके कुछ फ़ायदा नहीं होता, इसीलिए जो पेशेंट वेंटिलेटर पे है उनमें भी Remdesivir का कुछ यूज़ नहीं होता। तो जो बीच वाले पेशेंट्स होते हैं ना, जो सिर्फ ऑक्सीजन पे डिपेंडेंट है, एकदम स्टेबल है, वेंटिलेटर की ज़रूरत नहीं है और माइल्ड से थोड़ी ज़्यादा तबीयत उनकी ख़राब है, ऐसे पेशेंट्स को ही Remdesivir दिया जाना चाहिए। और बेसिकली इससे भी आगे जाके Remdesivir क्या सच में इतना इंपॉर्टेंट मेडिसिन है क्या? क्या ये सही में कोरोना को ठीक करता है क्या? यूके और यूरोपियन कंट्रीज ने इसका इस्तेमाल लगभग बंद कर दिया है और भारत में भी कई सारे नामचीन डॉक्टर्स ने बोला है कि Remdesivir is totally waste of medicine, इसके पीछे दौड़ना बंद करो, मिल गया तो ठीक है, नहीं मिला तो भी इतना दिल पे मत लो, बस थोड़ा सा पेशेंस रखो। और सबसे पहली बात, मुझे समझ में नहीं आता हम हिंदुस्तानी लोग प्यास लगने पे कुआं क्यों खोदते हैं, हम प्रिवेंशन को इतना सीरियसली क्यों नहीं ले सकते? कोरोना के प्रोटोकॉल से एक साल से टीवी पे, इंटरनेट पे दस जगह पे बताए जा रहे हैं, हमने फॉलो नहीं किए, तभी तो ये कम्युनिटी स्प्रेड इतना डीप लेवल तक पेनिट्रेट हो गया है, बात लोगों के घर तक पहुंच गई है, लोगों की डेथ बहुत ही कॉमन सी हो चुकी है, इसका रिश्तेदार एक्सपायर हो गया, इसका दोस्त बहुत ही अच्छा था मर गया, एकदम कॉमनली सुनाई दे रहा है, बट फिर भी आज सड़कों पे लोग बिना मास्क के घूम रहे हैं। अरे क्या मजाक हो रहा है। <laughs>
ओ भाई मारो मुझे, मारो मारो मुझे, मारो मारो।
तो बात की गहराई को समझे तो हमें सबसे पहले तो इस बीमारी को प्रिवेंट ही करना है, नहीं आने देना है, नहीं होने देना है अपने घर में। दूसरी बात, अगर हो भी गया तो Remdesivir के लिए चिल्लम चिल्ली नहीं करना है, मत दौड़ो इसके पीछे, छोड़ दो बात को, ठीक है, बस ऑक्सीजन पे अपना ध्यान दो। हम हिंदुस्तानियों की एक और बुरी आदत है कि हम बीमारी को अपने अंदर सोखने की कोशिश करते, सहन करने की कोशिश करते। माहौल अब वैसे रहा नहीं है। ऑक्सीजन मैनेजमेंट पे हमें एकदम डेडिकेटेड काम करना पड़ेगा। आपको भले ही थोड़ी सी गले में खराश हो, थोड़ी सी सर्दी हो, बट फिर भी ऑक्सीजन की रीडिंग आपको नोट डाउन करनी है दिन में तीन बार। ओके, डे वन से लेके आपको क्वारंटाइन होना है, जितना पॉसिबल हो सके आपको आपके घर वालों से दूर ही रहना है, साफ सफाई पे ध्यान देना है। अब ऑक्सीजन मेंटेन कैसे किया जाए, उसके लिए पल्स ऑक्सीमीटर नाम की एक मशीन होती है, आपको वो परचेस करनी है। अच्छी कंपनी का एक पल्स ऑक्सीमीटर आपको लेना है और उसी से आपको आपके रीडिंग नोट डाउन करने हैं एक पर्टिकुलर नोटबुक में। आगे चल के अगर हालात ख़राब हो जाते हैं ना, तो इन रीडिंग्स का उन डॉक्टर्स को मदद मिलेगी, आपकी हेल्थ मैनेजमेंट में ये कहीं ना कहीं काम में आ जाएंगे रीडिंग्स। ओके, तो अच्छे पल्स ऑक्सीमीटर के ऊपर ऑलरेडी मैंने कुछ वीडियोस बना रखी है, ऊपर आई बटन में उनकी लिंक्स दे रहा हूँ, आप जाके एक बार वो वीडियोस देख लीजिए। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अच्छे पल्स ऑक्सीमीटर्स की लिंक्स दे रखी है, उस पर क्लिक करके आप उन ऑक्सीमीटर्स को बाय कर सकते हो। इसके अलावा अब हम ध्यान देते हैं कि इसके सप्लाई को लेके अब क्या मैनेजमेंट हो रखा है। महाराष्ट्र स्टेट गवर्नमेंट ने इसके सप्लाई को लेके ऑलरेडी केंद्र सरकार को बोल दिया है कि एज ऑफ now अपना स्टॉक जो लिमिटेड है उसे हमें संभाल संभाल के यूज़ करना है, इसीलिए इसकी सारी एक्सपोर्ट ऑर्डर्स कैंसिल कर दो। जो भी सामान बचा है ना, जो भी मेडिसिन बचे, सबसे पहले India के पेशेंट्स को प्रायोरिटी हमें देनी है, इंडियन सिटीजन्स को प्रायोरिटी देनी है, वही हमें वोट देते हैं, राइट। तो अकॉर्डिंगली केंद्र सरकार ने भी इस बात को माना और सारे एक्सपोर्ट ऑर्डर्स फिलहाल के लिए ख़त्म कर दिए। ओके, एज ऑफ now ये मेडिसिन एक्सपोर्ट नहीं होगा। इसके अलावा भारत सरकार ने सारे मैन्युफैक्चरर्स को बोल रखा है कि जल्द से जल्द इस मेडिसिन का मैन्युफैक्चरिंग शुरू करो, इसका स्टॉक बनाए रखो और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक हमें इसको पहुंचाना है, उस हिसाब से आपकी चेन सिस्टम डेवलप करो। इसके अलावा महाराष्ट्र सरकार भी कोशिश कर रही है अपने एंड से कि जितने डाउन द लाइन जाके लोगों की हेल्प की जा सके उतनी की जानी चाहिए। तो अकॉर्डिंगली यहाँ पे महाराष्ट्र में किसी भी रिटेल फार्मासिस्ट को इस मेडिसिन का स्टॉक करके इसको बेचना बैन कर दिया है। आपको कहीं पे भी नज़दीकी रिटेल फार्मेसी स्टोर पे ये मेडिसिन नहीं मिलने वाला है। आपको ये मेडिसिन सिर्फ और सिर्फ नज़दीकी हॉस्पिटल्स में मिलेगा और कोविड सेंटर्स में मिलेगा। ओके, उसके लिए आपको हॉस्पिटलाइज होना पड़ेगा, तब जाके ये मेडिसिन आपको मिलेगा। और कहीं पे भी आपको ये मेडिसिन पाने में दिक्कत हो रही ना, तो इस नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। ये वो नंबर है जो महाराष्ट्र शासन ने बना रखा है Remdesivir के मैनेजमेंट के लिए। खास Remdesivir इस मेडिसिन के जो भी आपके एफ ए क्यूज़ है वो यहाँ पे रिजॉल्व हो जाएंगे। ये एक ही तरीका है Remdesivir मेडिसिन पाने का।
सारे राइट्स जिलाधिकारी यानी कि डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर्स को दे रखे हैं। इसीलिए अगर आपको इस हॉटलाइन पे भी कुछ काम आपका नहीं हो रहा है ना, तो आपको जिलाधिकारी कार्यालय में संपर्क करना पड़ेगा। <laughs> कहीं ना कहीं से जुगाड़ करके डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर से कांटेक्ट करना पड़ेगा, तब जाके आपका ये प्रॉब्लम रिजॉल्व हो जाएगा। ज़्यादा दूर नहीं, पंद्रह दिन तक आपको ये सारा मेस सहन करना पड़ेगा। पंद्रह दिन के बाद ये मेडिसिन मार्केट में अवेलेबल हो जाएगा, ऐसे मेरा अंदाज़ा है। देखते हैं आने वाले टाइम में क्या हो जाएगा। बहरहाल जो भी लोग Remdesivir के पीछे पड़े हुए ना, अब आपको क्या करना है, तो बस इस वीडियो की लिंक को ज़्यादा से ज़्यादा दोस्त और रिश्तेदारों तक पहुंचाना है, और ख़ास करके ऐसे लोगों तक जो इस वक्त Remdesivir नहीं मिल रहा इसलिए बहुत परेशान है, दर दर की ठोकरें खा रहे हैं, बहुत सदमे में है, टेंशन में है कि हम हमारे पेशेंट को अब बिना मेडिसिन के क्या ऐसे ही मरने छोड़ देंगे। मरने नहीं वाला पेशेंट, टेंशन मत लो आप। फिर से एक बार थिंग्स को मैं समराइज कराता हूँ, ठीक है। डब्ल्यू एच ओ ने पिछले साल अक्टूबर 2020 में बोल रखा है कि ये मेडिसिन कोरोना की ट्रीटमेंट में उतना इफेक्टिव साबित नहीं हो रहा। कोरोना से होने वाली मॉर्टेलिटी को रिड्यूस करने में भी ये मेडिसिन किसी काम में नहीं आ रहा है। ये मेडिसिन सिर्फ क्या कर रहा है, तो आपका हॉस्पिटलाइजेशन का ड्यूरेशन कम कर रहा है। पंद्रह दिन का अगर एक्सपेक्टेड हॉस्पिटलाइजेशन हो तो पेशेंट ग्यारह दिन में ही ठीक करा रहा है। बस ये एक ही चीज़ में काम में आ रहा है, और वो भी ऐसे पेशेंट्स पे जो ऑक्सीजन डिपेंडेंट है, ना कि ऐसे पेशेंट जो वेंटिलेटर्स पे है, और ना ही ऐसे पेशेंट्स जो माइल्डली सिम्टोमेटिक है। इन दोनों कैटेगरीज पे ये किसी काम का साबित नहीं हो रहा है। तो इसीलिए अगर ये मेडिसिन मिल गया तो ठीक, नहीं मिला तो भी ठीक। ब्लैक में तो इस मेडिसिन को बिल्कुल भी मत खरीदो। मैंने देखा है कई सारे रिटेल फार्मासिस्ट ग्यारह हज़ार, चौबीस हज़ार में स्मगलिंग कर रहे हैं इस मेडिसिन की, और कई पुलिस ऑफिसर्स ने ऐसे ऐसे बड़े से स्कैंडल्स को भी ट्रैक करके पकड़ रखा है। बहुत अच्छा काम किया है पुलिस ने। और मैं आपसे भी कहूँगा, अगर आप रिटेल फार्मासिस्ट हो तो जितना हो सके ऐसे छुपे हुए स्मगलर्स को रिपोर्ट करना शुरू कर दो। कहाँ रिपोर्ट करना है? डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर, नज़दीकी पुलिस स्टेशन, ऐसे जहाँ पे भी आप इनको रिपोर्ट कर सकते हो रिपोर्ट करो, इनका धंधा बंद कराओ। और रही बात आम आदमी की, prevention is always better than cure. हमें स्ट्रिक्टली कोरोना प्रोटोकॉल्स फॉलो करने हैं, सोशल डिस्टेंसिंग, मास्क, हाथों की सफाई, पूरे घर की सफाई, इन पे अच्छे से ध्यान देना है, ओके। और कोई भी सिम्टम ज़्यादा से ज़्यादा सहन नहीं करना है। जल्द से जल्द आपके नज़दीकी डॉक्टर को टेलीमेडिसिन से कांटेक्ट करो, ना कि उसके क्लिनिक में जाओ, वरना आप कहीं ना कहीं कम्युनिटी स्प्रेड को बढ़ावा दोगे, उस डॉक्टर को इन्फेक्ट कर सकते हो, ओके। वो डॉक्टर आपको फ़ोन पे भी गाइड कर सकता है, ज़रूरत पड़ेगी तो ही वो आपको हॉस्पिटलाइजेशन की सलाह देगा। अच्छे से हॉस्पिटल में भर्ती हो जाओ, ट्रीटमेंट ले लो, आपको हॉस्पिटल्स में ये मेडिसिन आने वाले दिनों में मिल जाएंगे, ओके। थोड़ा सा बस आपको सहन करना है, आपकी will power बढ़ाओ, पॉजिटिव रहो। ये सब ऑलमोस्ट अब खत्म होने को है। नई वैक्सीन मार्केट में आ गई है, जॉनसन्स और स्पुतनिक वी को बहुत ही जल्द मार्केट में आप देख पाओगे, ओके। जितना जल्द से जल्द हो सके पूरे देश को हमें वैक्सीनेट कराना है ताकि एक हर्ड इम्यूनिटी क्रिएट हो सके और हम इस pandemic को बाय बाय कर सके। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। टेंशन मत रहो, चिल मारो। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो में। टिल then bye bye और हाई फाई।